ना इडली और ना ही ढोकला, सिर्फ दो से तीन चीज़ों से बनेगा ये ज़बरदस्त सुपर टेस्टी सुपर सॉफ्ट जालीदार नाश्ता, वो भी बिना तेल के। और ये नाश्ता आप सुबह की भागदौड़ में फटाफट बना सकते हैं और इसको आप जब बनाएंगे इडली डोसा खाना भूल जाएंगे। तो चाहे बच्चों का टिफ़िन तैयार करना हो या फिर नाश्ता बनाना हो या बारिश के मौसम में कुछ चटपटा और यमी सा खाने का मन हो, तो आप ये बिना तेल के three in one breakfast recipe ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। तो इस यमी से नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ मिक्सिंग बॉल में एक कप पोहा लिया है। तो ये थिक वाला पोहा है। पोहे को हमें थोड़ा सा पानी डालकर दो तीन बार पानी से धो लेना है ताकि इसका स्टार्च जो है वो अलग हो जाए और ये अच्छे से भीग भी जाए। पोहे को दो तीन बार धो लेने के बाद इसे हम मिक्सर ग्राइंडर जार में डालेंगे। इसके साथ हम एक कप सूजी डालेंगे, तो आप बारीक या मोटी कोई सी भी सूजी ले सकते हैं। और इसके साथ ही हमें एक कप दही डालना है। अब इसमें वन फोर्थ कप जितना पानी डाल देंगे, साथ ही दो हरी मिर्चें डाल दीजिए और जार का ढक्कन लगाकर इसको हमें पीस लेना है। तो गाढ़ा पेस्ट जैसा ही हमें इसका तैयार करना है। और इसे पीसने के बाद एक मिक्सिंग बॉल में निकाल लीजिए। कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो अभी ये बैटर काफ़ी गाढ़ा है, तो इसमें हम आधा कप जितना और पानी डालेंगे और इसको हमें घोल कर इस तरह से बैटर तैयार कर लेना है। अब इसको हम अलग-अलग बॉल में बराबर हिस्सों में बांट लेंगे। तो मैंने दो अलग-अलग बॉल में देखिए इसको निकाल लिया है, बिल्कुल बराबर बराबर। तो अभी हम एक बॉल लेंगे और इसमें हम आधी छोटी चम्मच नमक डाल लेंगे। साथ ही में आधी छोटी चम्मच हम इसमें इनो डालेंगे और ऊपर से एक से दो चम्मच जितना पानी डालें ताकि अच्छे से एक्टिवेट हो जाए और इसको खूब अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद हमें एक इस तरह की प्लेट ले लेनी है। तो इस तरह की गोल प्लेट आपके घर में हो तो ले लीजिए, छोटी बड़ी किसी भी साइज़ की। और इसको हमें तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। तो जो ये इनो और नमक मिलाया हुआ बैटर है, उस बैटर को हम प्लेट पर डाल देंगे और इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो करीब आधा इंच की मोटाई में हमें इसको स्प्रेड कर लेना है और इवनली इसको फैला लीजिए और टैप कर दे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद हम इसको स्टीम होने को रखेंगे। तो यहाँ मैंने एक स्टीमर में स्टैंड रख दिया है और इस प्लेट को इसके अंदर डाल देंगे और इसको हमें पूरे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर स्टीम करना है ढककर। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाए और देखिए ये अच्छे से स्टीम हो गया है। बस पाँच मिनट ही हमें इसको पहले स्टीम करना है। अब इसको प्लेट को निकाल कर हम ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे जो इसके ऊपर की लेयरिंग होगी। तो उसके लिए मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके मैश करके लिया है। तो इसमें हम एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच मैं यहाँ पे चाट मसाला पाउडर डाल रही हूँ। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। थोड़े से मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच जितने कैप्सिकम डाल रही हूँ बारीक कटे हुए। आप और सब्जियाँ चाहें तो भी ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया की पत्तियाँ डाल लें और इसको अच्छे से मिला लीजिए। अच्छे से मिलाने के बाद ये हमारी आलू की स्टफिंग तैयार है। तो आप चाहें तो अपने हिसाब से इसमें मसाले और सब्जियाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अब हमने जो पोहे और सूजी का बैटर को स्टीम किया हुआ है प्लेट के ऊपर। ये अब अच्छे से ठंडा हो गया है। इसके ऊपर हमें हरी चटनी लगानी है। तो कोई भी बेसिक सी हरी चटनी आप घर पे तैयार करके इसके ऊपर लगा ले। तो चटनी की अच्छे से इसके ऊपर लेयरिंग कर लेंगे। इसके बाद हमें इसके ऊपर आलू की स्टफिंग लगानी है। तो एकदम पतली सी हमें इसके ऊपर लेयर लगानी है। तो इवनली चारों ओर आलू की स्टफिंग डालकर फैला लीजिए। देखिए आलू की लेयरिंग भी मैंने तैयार कर ली है लगाकर। अब इसको हम स्टीमर स्टैंड में रख देंगे। तो अब जो दूसरा पोर्शन था पोहे और सूजी का बैटर, इसमें मैंने इनो और सॉल्ट मिला लिया है। इसे हम ये आलू के स्टफिंग के ऊपर अच्छे से प्लेट पर फैला देंगे। जैसे हमने नीचे की लेयर लगाई थी वैसे ही हमें इसको आधे इंच की मोटाई में इस तरह से फैलाते हुए लेयर लगा लेनी है। तो अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हम इसको स्टीम होने को रखेंगे। तो सात से आठ मिनट हमें इसको स्टीम करना है मीडियम फ्लेम पर। तो सात से आठ मिनट बाद मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको ढक्कन हटाए और टूथपिक डालकर चेक कर ले। अगर एकदम क्लीन आती है तो ये अच्छे से स्टीम हो गई है। तो अब इसे भी हम पूरी तरह से अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद प्लेट को मैंने बाहर निकाल लिया था। अब इसको हम नाइफ से इसके कॉर्नर्स जो है वो खोल लेंगे ताकि इसे अच्छे से डिमोल्ड कर सके। और हमने चूँकि तेल लगाया है, बहुत आसानी से बाहर आ जाएगा, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। अब इसको आप मनचाहे आकार में काट सकते हैं। मैंने इसको ट्रायंगल शेप देते हुए इस तरह से काटा है और आप चाहे तो इसको ऐसे भी सर्व करके खा सकते हैं, पर मैंने इसको थोड़ा सा शैलो फ्राई किया है, जैसे हम सैंडविचेस वगैरह सेकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पैन गरम कर लिया, इसमें थोड़ा सा घी डालकर गरम कर ले और इसमें एक एक करके ये पोहे और सूजी का नाश्ता डालकर अलट पलट कर एकदम गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो करीब चार से पाँच मिनट में ये दोनों तरफ से अच्छे से एकदम क्रिस्पी हो जाती है और एकदम ब्रेड जैसा टेक्सचर आता है इसके ऊपर। तो इसे सेक कर हम सारे एक प्लेट के ऊपर निकाल लेंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म हमारा पोहे और सूजी का three in one breakfast recipe तैयार है। लग रहा है ना एकदम चटपटा और माउथ वाटरिंग। तो आप भी इसे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और सबको खिलाइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप इसको किसी भी चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ज़्यादा यमी लगेगी। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे एक और नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।